नाती ही निकला अपनी दादी का कातिल पुलिस ने आरोपियो को हिजासत मिले कर कानूनी कारेवाई करते हुवे जेल भेजा पुव्या मामला जनपत हमेरपुर की अंथरगत आने वाले से सोलग ठाना श्रितर का है जहां पर एक अस्ती वर्षिप व्रत मैला का श्रफ घर में ही खून से लगपत पड़ा मिलने से लोगों में हड़कम मच गया था मौके पर पहुँची पुलिस ने श्रफ को अपनी कबजे में लेकर पोस्टमाटम के लिए भेज दिया था और स्वाट टीम वह पुलिस टीम और डॉक स्वाट टीम जांच मुझट गए थी जिसको लेकर पुलिस ने नाते पे हत्या के श्रक में तहरेट भी प्राप्त की थी और आरोपी की तलाश की जा रही थी जब आरोपी को ग्रफतार किया गया तो पता चला कि वृत की हत्या का नाती ही गुनेगार है एक दूसरे से खुंदक में आरोपी पोते ने अपनी दादी कातारू के नश्य में हंसी से कई बर प्रहार करके कतल कर दिया और मौके से फरार हो गया था पोलिस ने आरोपी को हिरासत में लेकर कानोडी कारवाई करते हुए जेल भेज दिया है वहें घटना का कुलास्ता करने वाले पोलिस टीम का भी उत्साह वर्धन किया गया पराव उसकी हथ्किया दियाने कि आसंका ऐस पर मुकॉणमा बंजी किया गया था पोस्मार्टम पंचादना नवा पोस्मार्टम कराया गया उसके बाद हिसकी तलास कि शेप ना जुल सुईकार किया इसने करती मैं उस ताब को मैं स sentiments इसके पारदा ना शान को तोड दिया धिसके पत्थर के तोड़ दिया था। गाले के लावज दी थी उसके वाई इसने हसिया उठाया उसको मारा दोसिया सिर्थ पर मारा फिरो गिर गई पर कई बार हसिये से वार किया इससे उसकी मौके पर ही डेथ हो गई उसके वाली भाग लिया वीरो रिपोर्ट वीसरस न्यूस हमेरपुर उत्तरप्रदेश